क्या आपने कभी cinematic magic पैदा करने का सपना देखा है, पर लिमिटेड बजट होने की वजह से आप उसे नहीं कर पाए? तो डरिए नहीं, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि किस तरह से लिमिटेड बजट में आप एक प्रोफेशनल ग्रेड का फिल्म, फीचर फिल्म या वेब सीरीज बना सकते हैं। एक एक पॉइंट्स को ध्यान से देखिए, क्योंकि मैंने पांच पॉइंट्स में बताया है कि क्या ऐसा काम करें जिससे आपका प्रोडक्शन कॉस्ट कम होकर भी आपका जो प्रोफेशनल क्वालिटी है वो निखर के आए। नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming. सबसे पहले पॉइंट पर आते हैं D I Y equipment solution, यानी do it yourself. ऐसे इक्विपमेंट को आप सेलेक्ट करें जो खुद आप तैयार कर सकें या डिज़ाइन कर सकें। इसके लिए ये नहीं मैं कह रहा हूं कि आप कैमरे का मैन्युफैक्चरिंग करना शुरू करें, लेकिन आप अपने प्रोजेक्ट के अनुसार, अपने स्क्रिप्ट के अनुसार आप ये सोच पाएंगे कि किस तरह का कैमरा आपको यूज़ करना चाहिए। ऐसा नहीं कि रेड एरी जैसे सिनेमैटिक कैमरे का ही यूज़ करके आप एक बड़ी फिल्म बना सकते हैं। बहुत सारे ऐसे कैमरे हैं जो काफ़ी कम बजट में आप परचेज तक कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ अगर प्रॉपर लेंस का मैचिंग करें और उसकी सेटिंग अगर प्रॉपर रखें तो आप अच्छा आउटपुट, प्रोफेशनल ग्रेड का आउटपुट प्राप्त कर सकते हैं। इसी पॉइंट में दूसरा हिस्सा है D I Y camera gears and grips. देखिए, कैमरा गियर और ग्रिप्स में आते हैं जैसे कि कैमरे को स्टेबलाइज करना। स्टेबलाइज़र बहुत महंगे होते हैं, रेंट पर भी और ख़रीदने पर भी। बहुत सारे ऐसा D I Y technique है जिससे आप कैमरे को स्टेबलाइज कर सकते हैं, या फिर कैमरे से रिलेटेड ऐसे माउंट आप पैदा कर सकते हैं, बना सकते हैं जो कार के अंदर या किसी रनिंग क्षेत्र में आप लगा सकते हैं, और उसके लिए अलग से खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप खुद तैयार कर सकते हैं। तो इस पर सोचिए कि आपका स्क्रिप्ट किस प्रकार है और उसमें किस प्रकार के गियर और जो आपके ग्रिप्स हैं उसको आप तैयार कर सकते हैं, खुद बना सकते हैं या कम बजट में आप ले सकते हैं। तीसरा इसी में है D I Y lighting system. देखिए, लाइट्स ज़रूरी है। आप भी जानते हैं कि कैमरा तभी काम करेगा जब एक्सपोजर मिले, और एक्सपोजर किससे मिलता है? लाइट से मिलता है। तो बहुत सारे D I Y technique है जिसके जरिए आप बहुत कम खर्चे में लाइट इक्विपमेंट बना सकते हैं। कोशिश करिए कि अगर आपको कम बजट में फिल्म बनाना है तो मैक्सिमम डे लाइट में शूट करें, और वहाँ पर अगर आप बड़ा साटन का कपड़ा रखते हैं, बड़ा ब्लैक कपड़ा रखते हैं, उसके ज़रिए बहुत कुछ आप कर सकते हैं, यानी लाइटिंग पर खेल सकते हैं। जब सनलाइट में आप शूट कर रहे हैं तो उसमें आप दो तीन रिफ्लेक्टर्स का यूज़ कर सकते हैं। ये भी बहुत सस्ते में मिल जाता है, जिसमें आपको रिफ्लेक्टर पेपर लगा करके उसे सॉफ्ट करके आप स्किन पर दे सकते हैं, यानी जो फेस है फेस स्किन पर दे सकते हैं और स्किन का कलर अच्छा प्राप्त कर सकते हैं। कई जगह पर आपको कटिंग करना है जिसके लिए ब्लैक पेपर्स और ब्लैक क्लॉथ की ज़रूरत होती है, जो काफ़ी महंगे नहीं होते हैं।
अब इंडोर लाइट्स की बात करें तो आप कोशिश करिए टंगस्टन लाइट पर काम करने की, क्योंकि टंगस्टन लाइट जो होता है काफ़ी सस्ता होता है और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा होता है। इस पर अगर आप कोई फिल्टर पेपर लगाते हैं तो आपको अच्छा स्किन टोन मिलता है। अगर एल ई डी लाइट की बात करें तो एल ई डी जो ट्यूबलाइट होती है, जो दो सौ, डेढ़ सौ, ढाई सौ रुपये में मिलता है घर का ट्यूबलाइट, एल ई डी tubelight, उसके कई सीरीज़ बना करके अलग से आप अपना लाइट खुद तैयार कर सकते हैं बहुत सस्ते में, और उसकी जो क्वालिटी आती है ऐसा आएगा जैसे कि आप प्रोफेशनल एल ई डी लाइट से शूट कर रहे हैं। तो इस तरह से आप अपना जो प्रोडक्शन कॉस्ट है काफ़ी कम कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट है location scouting strategies, जिसमें आप स्काउट करते हैं लोकेशन का, यानी लोकेशन फाइनल करते हैं अपने स्क्रिप्ट के अनुसार, अपने सीन के अनुसार। इसमें तीन चीज़ों का ध्यान रखना जरूरी है। पहला है यूजेज ऑफ पब्लिक स्पेसेस। आप कोशिश करिए कि पब्लिक स्पेस का यूज़ करें, यानी जो क्षेत्र पब्लिक का है, यानी रोड, सड़क, हॉस्पिटल का बाहरी हिस्सा, कोई भी पब्लिक प्लेस का, या गार्डन हो, या कोई भी मॉन्यूमेंट्स हो जिसके बाहर आप कुछ शूट कर सकते हैं, ऐसे जगहों का आप यूज़ करिए जिसका परमिशन इजीली मिल जाता है और ना के बराबर शुल्क देना पड़ता है। देखिए, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में पहले था कि उसमें काफ़ी भारी शुल्क लगता था जब आप रोड जैम करके आप शूटिंग करते थे, लेकिन अब तो वो भी काफ़ी कम हो गया है और गवर्नमेंट बहुत सहूलियत दे रही है। और आप ऐसे जगह का, घाट का किनारा हो या कोई नदी का किनारा हो, कोई आ, ऐसा पॉन्ड हो, लेक हो, वहाँ पर आप शूट कर सकते हैं। जो पब्लिक प्लेस है वहाँ पर अगर आप शूट करेंगे तो ना के बराबर आपका खर्च होगा, लेकिन जो आउटपुट आएगा, जो उसका रिचनेस आएगा, वो ज़बरदस्त आएगा। दूसरा है स्पॉन्सरशिप फॉर शूटिंग परमिशन। ऐसे जगह पर अगर आप शूटिंग करना चाहते हैं जो पब्लिक प्लेस नहीं है, प्राइवेट प्लेस है, तो उसके लिए आप स्पॉन्सरशिप ले सकते हैं। जैसे कोई मॉल के अंदर शूटिंग करना है, मॉल के अंदर अगर आप शूट करते हैं तो बहुत रिच लुक आएगा, लेकिन उसके लिए आप परमिशन ले सकते हैं मॉल मैनेजमेंट का, और उनको उसके बदले में कोई वैल्यू ऐड करके देना है अपनी फिल्म में, तो हो सकता है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको कुछ देर के लिए रात के समय आपको दे दे कि भाई ठीक है, रात को जब मॉल बंद होगा उस समय आप यूज़ कर लीजिए। तो उसमें लाइट का जो खर्च थोड़ा बहुत आता है आपने उसको पे किया, या जिस जगह पर लाइटिंग किया हुआ है उस जगह पर आपने शूट कर लिया, लेकिन रिचनेस आएगा। इवन then public के उपस्थिति में भी आप कई चीज़ शूट कर सकते हैं जिसमें पब्लिक को कोई दिक्कत ना हो। मॉल के अंदर कोई शॉप हो, कोई फैक्ट्री हो, कोई बंद पड़ा हुआ मील हो, कोई ऑफिस हो, उसके अंदर आप शूट कर सकते हैं। उस ऑफिस के जो ओनर है उससे बात करके उनको कुछ वैल्यू प्रोवाइड कर दीजिए अपने फिल्म में, स्पॉन्सर ले लीजिए, उनके ऑफिस का नाम या उनका शॉप का नाम, उनके रेस्टोरेंट का नाम हाईलाइट कर दीजिए, तो उसके बदले में वो आपको लोकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट भी दे सकते हैं। और इसी में लास्ट पॉइंट है clever angles and framing techniques. आपको कैमरे का जो एंगल लगाना है, जो फ्रेम बनाना है, वो उसमें क्लेवर वे में आप उसकी टेक्निक को अपनाइए, यानी आप इस तरह से उसका फ्रेम बनाइए ताकि बैकग्राउंड बहुत रिच लगे। कई बार क्या होता है, आप पूरे जगह पर शूट नहीं कर सकते, लेकिन एक खास जगह पर अगर आपने एंगल लगाया कैमरे का, उसमें जो बैकग्राउंड आ रहा है वो बहुत रिच आ रहा है, तो ऐसे एंगल्स खोजिए। यानी जो आपका डी ओ पी हो, अगर आप खुद भी है डी ओ पी, तो खुद ऐसे एंगल्स का खोज करिए जो एक ख़राब से ख़राब जगह पर भी एक हाई ग्रेड का आउटपुट प्रदान कर सके। अब अपने तीसरे पॉइंट पर आते हैं कि कैसे लो बजट में आप फिल्म बना सकते हैं। Cost effective production design. देखिए, प्रोडक्शन डिज़ाइन आपको करना है कॉस्ट इफेक्टिव, क्योंकि पूरा का पूरा शूटिंग प्रोडक्शन डिज़ाइन पर ही निर्भर करता है। ये एक बहुत बड़ा व्यापक क्षेत्र है, इसमें केवल आर्ट डायरेक्शन ही नहीं आता है, पूरा का पूरा प्रोडक्शन डिज़ाइनिंग आती है कि किस तरह से पूरा प्रोडक्शन रन करेगा। तो इसमें आपको दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। पहला है फ्री और low cost props and costume. आपको ऐसे प्रॉप्स का यूज़ करना है जो बहुत ही लो कॉस्ट हो या फ्री में कहीं से मिल जाए। यानी कोई घड़ी चाहिए, वॉल क्लॉक चाहिए, या कोई फ़ोन चाहिए, कोई गाड़ी चाहिए, कार चाहिए, बाइक चाहिए, इस तरह का कोई भी चीज़ें आप कोशिश करिए कि फ्री में अवेलेबल हो जाए या बहुत लो कॉस्ट में, यानी पेट्रोल के कॉस्ट में आपको मिल जाए कि भाई पेट्रोल जितना लगेगा उतना आप दे दीजिएगा, बाकी हम आपको गाड़ी दे दे रहे हैं, बाइक दे दे रहे हैं, कोई भी चीज़। तो ये सब प्रॉप्स की बात आई। अब कॉस्ट्यूम की बात आते हैं तो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि कॉस्ट्यूम के लिए कहते हैं कि भाई आर्टिस्ट खुद अपना कॉस्ट्यूम लेके आओ। लो बजट की बात मैं कर रहा हूँ, ऐसा आप मत करिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि वो अपना कॉस्ट्यूम तो लेके आते हैं, फिल्म पंद्रह दिन बीस दिन चल रही है, दूसरे दिन लाना भूल गए या फट गया या खो गया, कुछ भी बोल देंगे, तो आप कुछ कर नहीं सकते। या तो अगर उनका कॉस्ट्यूम ला रहे हैं तो पूरे पंद्रह दिन बीस दिन जब तक शूटिंग चलेगी उतने दिन के लिए वो कॉस्ट्यूम आपके अंडर में होना चाहिए, आपके प्रोडक्शन के अंडर में होना चाहिए। या फिर बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहाँ पर आपको बहुत सस्ते में आपको कपड़े मिल जाते हैं। आपका नॉर्मल कोई शूटिंग है जिसमें आप पुराना कपड़ा दिखा रहे हैं, सेकेंड हैंड मार्केट मिलता है जहाँ पर दस रुपये, बीस रुपये, पच्चीस रुपये, पचास रुपये में आपको शर्ट पैंट वगैरह मिल जाता है, आप हर एक साइज़ में। ये आप अपने खुद के लिए पहनने के लिए ले नहीं रहे हैं कि आपको बुरा लगेगा, आप फिल्म के लिए ले रहे हैं। तो ऐसी ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी जहाँ पर आप उसका यूज़ कर सकते हैं। इसी में दूसरा पॉइंट है इनएक्सपेंसिव सेट्स, यानी जहाँ पर भी सेट बनाने की बात आएगी, सेट का मतलब होता है कोई एक जगह पर आप लोकेशन पर शूट कर रहे हैं तो वो कैसा सेट क्रिएट करके दे रहे हैं, ये आर्ट डायरेक्टर का काम है। कई बार आर्ट डायरेक्टर बहुत कम पैसे में, यानी वहाँ जो चीज़ अवेलेबल है उन्हीं चीज़ों की इस ढंग से सजा देगा कि आपको लुक बहुत अच्छा आएगा कैमरे में। फिर वही बात, अगर आपने एंगल अच्छा लिया, शॉट अच्छा बनाया, तो कैमरे से ये छोटी छोटी चीज़ें भी बहुत अच्छी लगती है। उसमें लाइटिंग इस ढंग से, इस एंगल से दिए कि वो ख़राब चीज़ भी अच्छा लगने लगे। तो आर्ट डायरेक्टर का बहुत महत्व होता है। तो ऐसे आर्ट डायरेक्टर को सर्च करिए जो अपना नाम बनाने के लिए आपके साथ जुड़कर जुनून के साथ काम करना चाहता हूँ। और प्रोडक्शन डिज़ाइन में जो तीसरा पार्ट आता है वो है ईजी लॉजिस्टिक। लॉजिस्टिक यानी जो आप खान पान करेंगे शूटिंग के दौरान, जहाँ पर कोई एक्टर को आप रुकवाएंगे, रुक रहे हैं, या आने जाने के लिए गाड़ी की व्यवस्था करना, ये सारी चीज़ों के लिए आपको चाहिए कि ऐसी व्यवस्था करें ताकि आपका स्टे फ्री हो जाए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका घर में एक दो रूम खाली हैं, उनको आप यूज़ कर सकते हैं उनसे बोल करके। खाने के लिए आप ऐसा ना करें किसी होटल को मन ना बताएं ना बोलें, आप एक दो लोगों को रखिए अपने पास, हलवाई जो होते हैं उनको आप सामान दे दीजिए कि भाई बीस आदमी का, तीस आदमी का, चालीस आदमी का, जितने का भी क्रू हो उनके लिए आपको खाना बनाना है। और ऐसा नहीं कि बहुत हाई फाई खाना, बहुत तरह का वैरायटी, कुछ नहीं, कम ही बनाएं लेकिन क्वालिटी अच्छा रहे, शुद्ध रहे, टेस्टी रहे, तो लोग बढ़िया से खाएंगे पिएंगे और उसका बजट काफ़ी कम आता है। और उसी तरह से गाड़ी का भी है, मैंने पहले भी बताया कि कई लोग आपको गाड़ी देने के लिए तैयार हो जाएंगे, भाई मेरा गाड़ी ये खाली है, कार है, ले जाओ, उसमें पेट्रोल भरो और आप यूज़ कर सकते हो। क्योंकि जब आप फिल्म बनाने लगते हैं ना तो बहुत सारे लोग आपको मदद करने के लिए आगे आ जाते हैं, बाइक है, कार है, आपको मिल सकता है। तो इसमें आपका जो लॉजिस्टिक खर्च है वो काफ़ी कम होगा, जिसकी वजह से आपका जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो भी काफ़ी कम हो सकता है। फोर्थ पॉइंट है Post-production wizardry. Film का प्रोडक्शन कंप्लीट हो गया, अब आपको पोस्ट प्रोडक्शन करने की ज़रूरत है। वहाँ पर आपको फ्री सॉफ्टवेयर चाहिए एडिट करने के लिए। बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो जेन्युइनली फ्री हैं, जिस पर आप काम कर सकते हैं। मोबाइल पर भी आप कर सकते हैं, लैपटॉप पर भी कर सकते हैं, डेस्कटॉप पर भी कर सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो पेड हैं, लेकिन जो वेंडर हैं वो आपको फ्री में अवेलेबल करके दे सकते हैं। इसके बारे में हम यहाँ नहीं बताएंगे, अनएथिकल है, लेकिन आपको मिल जाएगा, चाहे फाइनल कट प्रो हो, चाहे प्रीमियर प्रो हो, ये सारा चीज़ें आप फ्री में भी अवेलेबल कर सकते हैं या करा सकते हैं। उस पर आप एडिट करिए। और एडिट करने के लिए दो चीज़ें मैं बताऊंगा, ऑनलाइन ऑफलाइन। यानी जिस समय आपकी शूटिंग चल रही है उस समय भी एक लैपटॉप पर अगर शूटिंग के दौरान एडिट करते रहें तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। बाद में उसको ऑफलाइन भी एडिट करिए। ऑफलाइन का मतलब होता है कि फाइल जो साइज़ है, आप फोर के पर शूट करेंगे, लेकिन फाइल का साइज़ आप छोटा कर लीजिए, कन्वर्ट कर लीजिए ताकि इजीली एडिट हो जाए। बाद में मास्टरिंग के दौरान उसको आप कंफर्मिंग करेंगे और उस पर जा कर के रॉ फाइल पर फाइनल आउटपुट निकालेंगे। पोस्ट प्रोडक्शन का जो दूसरा महत्वपूर्ण हिस्सा है वो है साउंड इंजीनियरिंग। देखिए, डबिंग आपको करना चाहिए। मैं आपको बोलूँगा कि आप अगर फीचर फिल्म बना रहे हैं तो जितना भी अच्छा माइक क्यों ना रखें। देखिए, ये हमने लाइव माइक का यूज़ कर रहे हैं, अच्छा है, लेकिन जब आप फिल्म के लिए करेंगे तो डबिंग करिए। अपने कमरे को आप साउंड प्रूफ बना लीजिए, हल्का सा कपड़ा उपड़ा डाल करके, ताकि बाहर की आवाज़ ना आए। आप अपने कमरे में भी कर सकते हैं। और एक छोटा सा माइक आप ले लीजिए, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार का भी माइक ले लेंगे और अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के साथ लगा करके आप एक साउंड डबिंग का सेटअप तैयार करिए। उस पर अगर आप काम करेंगे तो बहुत अच्छी क्वालिटी में साउंड रिकॉर्ड होगा और डेफिनेटली फिल्म के लिए, थिएटर के लिए साउंड डबिंग ज़रूरी है, क्योंकि अगर सिंक साउंड करना चाहते हैं तो उस वो बहुत महंगा पड़ेगा और उस पर जाने का मैं सलाह नहीं दूंगा। दूसरा है, आप एक डिजिटल रिकॉर्डर ले लीजिए या फिर अपने मोबाइल में ही अच्छा रिकॉर्डिंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उसके ज़रिए लाइव अच्छे अच्छे साउंड को आप रिकॉर्ड करिए। ट्रेन की आवाज़ हो या शोरगुल का, भीड़ का शोर हो या चिड़ियों की चहचहाहट हो, तो आपको अलग जगह से नहीं लेना पड़ेगा और किसी भी तरह का कोई भी कॉपीराइट आपको नहीं मिलेगा। म्यूज़िक के लिए मैं बात करूंगा, बैकग्राउंड म्यूज़िक आपको बहुत सारे जगह से मिल सकती है। वैसे फ्री म्यूज़िक के लिए बहुत सारे लाइब्रेरीज हैं, कुछ आप म्यूज़िक परचेज कर सकते हैं या म्यूज़िक डायरेक्टर को बोल सकते हैं कि उनके अपने पास जो स्टॉक है उसमें थोड़ा थोड़ा चेंज करके वो आपके लिए म्यूज़िक बना कर दें और उनके लिए भी आसान होगा क्योंकि उनका स्टॉक है, उसमें थोड़ा बहुत चेंज कर देंगे और आपके लिए एक अच्छा म्यूज़िक बना करके दे सकते हैं और काफ़ी कम बजट में हो सकता है। अगर आप खुद क्रिएट करना चाहें तो ए आई के ज़रिए खुद भी बैकग्राउंड म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हैं। पोस्ट प्रोडक्शन का तीसरा जो पार्ट आता है वो आता है लो कॉस्ट मास्टरिंग। मास्टरिंग करेंगे आप रॉ पर, और रॉ फाइल को मास्टरिंग करने के लिए, कलर ग्रेडिंग करने के लिए और उचित रूप का जो फाइल फॉर्मेट होता है उसके लिए बेस्ट है एक फ्री सॉफ्टवेयर, वो है the Vinci resolve. Free में आपको मिल जाएगा, इस पर आप मास्टरिंग कर लीजिए, आपको रॉ के साथ कंफर्मिंग करके एक अच्छा आउटपुट मिल सकता है। पांचवें पॉइंट पर आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन टैक्टिक्स। पिक्चर आपकी बन गई है, पोस्ट प्रोडक्शन का भी काम हो गया, आपके पास फाइनल प्रिंट आ चुका है। अब आपको इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है और डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ज़रूरी है उसकी एडवर्टाइजिंग या प्रमोशन। कैसे होगा? लोग फिल्म देखने थिएटर तक आएंगे कैसे, ओ टी टी तक आएंगे कैसे, या कोई भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म का ओनर आपकी फिल्म खरीदेगा क्यों? तब तक नहीं खरीदेगा जब तक उसके बारे में उसे पहले से पता नहीं होगा। पता करने के लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। पहला है बज़ क्रिएशन, यानी आप एक बज़, फुसफुसाहट क्रिएट करते हैं, लोग एक दूसरे से बात करना शुरू कर दें कि भाई पता है ये कितने बजट में ज़बरदस्त फिल्म आई है, मज़ा आ गया देख करके, मज़ा आ गया सुन करके। उसके लिए आप अपना यूज़ करिए सोशल मीडिया का। सोशल मीडिया में डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़ फ्लैश करिए। आप किसी रिपोर्टर से भी न्यूज़ बना करके उनके पोर्टल पर दे सकते हैं। यूट्यूब के डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स हैं जो काफ़ी कम पैसे ले करके आपके लिए एक न्यूज़ तैयार करके दे सकते हैं। तो इस तरह से आपको एक हर जगह पर एक बज़ क्रिएट करना पड़ेगा और ये क्रिएट अगर प्रॉपर वे में हो गया तो निश्चित तौर पर आपको फिल्म को बेचना बहुत आसान हो जाता है। Use film festivals for promotion. देखिए, आपको प्रमोशन के लिए एक और जगह की, एक और प्लेटफॉर्म की ज़रूरत पड़ती है, वो है फिल्म फेस्टिवल्स। बहुत सारे फिल्म फेस्टिवल्स होते हैं जो कुछ जेन्युइन होते हैं और कुछ फेक। क्या मतलब है फेक? मतलब उसमें आप पैसे दे करके विन कर सकते हैं, ऐसा भी कुछ है। तो जो भी हो, हर जगह पर अपने फिल्म को लेकर जाइए, उन तक पहुंचिए, क्योंकि वो भी एक बड़ा माध्यम बनता है लोगों के बीच में चर्चा में आने के लिए। तो फिल्म फेस्टिवल का यूज़ करिए और जहाँ जहाँ पर आपको कोई भी अवार्ड मिलता है तो उसको आप हाईलाइट करके अपने चैनल्स पर, अपने जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उस पर दिखाइए, दीजिए, लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करिए, ताकि लोगों को पता चले कि भाई फिल्म बनी है जिसको कुछ ना कुछ अवार्ड मिला है। और अगर आप फिल्म ठीक ठाक बनाए हैं और आप हर फिल्म फेस्टिवल में अगर आप जा रहे हैं तो बिना पैसा खर्च करके भी आपको बहुत सारे जगह पर आपको विनर के रूप में एक्सेप्टेंस मिल सकती है। और लास्ट पोर्शन में है theatre and O T T releasing secrets. कुछ सीक्रेट्स मैं आपको बता दूं कि किस तरह से ओ टी टी पर या थिएटर पर आप रिलीज कर सकते हैं। देखिए, थिएटर पर जो रिलीज होता है ना, तो वहां पर फर्स्ट वीक में जो भी रिलीजिंग होती है वो महंगा पड़ता है, सेकेंड वीक थर्ड वीक से वो सस्ता होने लगता है। तो कई लोग ऐसा करते हैं कि फर्स्ट वीक किसी एक छोटे सेंटर पर एक सप्ताह के लिए रिलीज कर दिया, बहुत छोटे सेंटर पर, जिसके बारे में लोगों को पता ही नहीं है, लेकिन वो चूंकि फर्स्ट वीक हो गया, अब सेकेंड थर्ड वीक से जो कॉस्टिंग है वो काफ़ी कम हो जाएगा, अब आप प्रॉपर वे में इसका रिलीजिंग कर सकते हैं। उसी तरह से ओ टी टी प्लेटफॉर्म में भी जाने से पहले बज़ क्रिएट करिए, उसके लिए जो ऐसे मैगजीन्स हैं, जो ट्रेड मैगजीन्स हैं, वहाँ पर एडवर्टाइजमेंट के साथ आप आ जाइए, उसमें खर्च ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन ओ टी टी को पता चल जाता है कि इस तरह की फिल्में आ रही है, तो वहाँ पर वो इंटरेस्टेड होंगे फिल्म को परचेस करने में। और एक चीज़ जान लीजिए, अगर आपके फिल्म का कॉस्ट बहुत कम रहा, यानी जो फिल्म सौ रुपये में बननी चाहिए थी उसको आपने पच्चीस तीस रुपये में बना दिया, तो सत्तर रुपये तो यहीं आपने मार्जिन कमा लिया। और सौ रुपये की फिल्म निश्चित तौर पर एक सौ पच्चीस में ही कोई जाएगा बेचने के लिए। तो जब आप ओ टी टी को बोलते हैं एक सौ पच्चीस, तो वो सोचेगा कि फिल्म अगर अच्छी है तो क्यों ना इसको तो बना होगा सौ रुपये में, इसको हम अस्सी में, सत्तर में, पचास में परचेज करें, तो भी आपको फ़ायदा है, क्योंकि आपने सौ रुपये की फिल्म को तीस रुपए में बनाई है, तो विन विन कंडीशन हो जाता है, यानी उसको भी लगेगा कि वो भी जीता, आपको लगेगा कि आप भी जीते। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपका फिल्म की जो क्वालिटी है वो प्रोफेशनल ग्रेड का होना चाहिए और उसका जो बजट है वो लिमिटेड होना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा दबा हुआ होना चाहिए, लेकिन बिना किसी क्वालिटी से समझौते किए हुए। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये पांचों नियम तो मैंने बता दिया, इस पर आप थोड़ा सा रिसर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी। जो चीज़ें मैंने बताया इसको आप नोट डाउन करिए। और अब फिल्म बनाने के लिए आपने अगर सोच लिया है, ठान लिया है, तो एक मदद और हम कर सकते हैं, वो ये कि आप हमसे एक कंसल्टेंसी ले सकते हैं जिसमें हम साठ ऐसे समस्याओं के बारे में बताएंगे कि कोई भी आदमी अगर फिल्म बनाने के लिए सोचता है, शुरू करता है और रिलीज़ करने तक साठ ऐसे समस्याएं हैं जिनका सामना उन्हें करना पड़ता है, और उन समस्याओं का सामना वो कैसे करेंगे ईजिली और कैसे लो बजट में फिल्म बना लेंगे, उसके लिए ढेर सारे सेशंस होते हैं और उसके ज़रिए आपका बजट कंट्रोल में रखकर लिमिटेड बजट में ही आपकी एक फिल्म तैयार करवा सकते हैं। आप खुद डायरेक्ट करिए, खुद उसको बनाइए, प्रोड्यूस करिए, या उस फिल्म का मेकर के रूप में आप अपना नाम दीजिए। एनीवे, ये वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।
Digifilming ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे कंप्लीट filmmaking की नॉलेज मिलती है और इसका ऑनलाइन फिल्म मेकिंग coach आपको हिम्मत देता है और इसका सेवन डेज का हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल वर्कशॉप आपके सपनों को ऊंची उड़ान देता है।
अभी दिए हुए नंबर पर संपर्क करें या लॉग इन करें W W W dot Digifilming dot in.